हेलो एवरीवन वेलकम अगेन टू लेंवरिदेतिमन हम लोग कर रहे हैं चैप्टर नंबर 4 के कुश्यन आंसर तो हम लोग ने पढ़ा था लास्ट वीडियो में काली बंगा और आहर सब्वेता के सभी प्रस्ण जो है वो अच्छे से कर लिये थे तो चलिए next सभ्वेताओं के बारे में हम स्टार्ट करते हैं और 29 से उदैपूर की वललब तहसील का बाला थल किस सभ्वेता से संब्वन्दित है जिसका आंसर है तामर पाशान कालीन आहर सभ्वेता से नेक्स्ट दिखिए, कुश्यन 30 है, किस सब्वेता इस तल से हमें ग्यारा कमरों के एक बड़े भवन और दुर्ग जैसे चिन प्राप्तों हुए हैं? तो आंसर है बाला थल सब्वेता बाला थल से ताम्र सब्वेता के अलावा किस सब्वेता के अफसेश मिलते हैं? तो यहां हमें ताम्र सब्वेता के अलावा भी लोह कालीन सब्वेता के अफसेश भी मिलते हैं यानि बाला थल सब्वेता से हमें तामा तो मिलता ही है, इसके साथ साथ लोहा भी मिलता है चलिए next question है question 32 loha गलाने की भट्टियां कहां से प्रापत हुई है लोः गलाने की भट्टियां जो हैं वह हमें कहां से मिली है तो बाला थल सब्वेता से मिली है यहां हमें तामबा और लोहा दोनों ही प्रापत हुआ है नेक्स्ट है कुशन नमबर 33 बैराठ जैपूर के अलावा किस इस्थान से हमें बुने हुए वस्तर के अफसेश प्राप्त हुए हैं तो देखें बैराठ जैपूर से तो हमें बुने हुए वस्तर मिले ही हैं इसके अलावा बाला थल से भी हमें बुने हुए वस्तर के अफसे मिलते हैं. नेक्स्ट देखिए कुष्यन 34. गनेशोर सबयता के अवसेस कहां से प्राप्त हुए हैं? सीकर जिला नीम का थाना तहसील से प्राप्त हुए हैं. तो हमने बाला तल सबयता पढ़ ली, काली बंगा और अहर सबयता हमने लास्ट वीडियो में पढ़ लिया था और अब हम गनेश्वर सब्वेता से संबंदी सभी प्रशन देखते हैं नेक्स्ट देखिए कुश्यन नंबर 34 है गनेश्वर सब्वेता को किस नाम से जाना जाता है तो गनेश्वर सब्वेता को ताम्र संचित संस्कृति के नाम से जाना जाता है गनेश्वर सब्वेता जो सबसे प्राचीन सब्वेता है, यहां से हमें सबसे पहले तांबे की अवसेज जो है वो मिलते हैं, यानि सबसे पुरानी सब्वेता कही जाती है, इसलिए यह से तांबे सब्वेताओं के जननी भी कहा जाता है गनिशोर से कौन सा तांबे के उपकरन पक्षिम तथा मद एशिया में निर्यात किया जाता था तो यहां देखिए यहां पर दोहरी परतदार शिरावली तांबे की पिंज जो है वह निर्यात की जाती थी मद एशिया और पक्षिमी एशिया में गनिशोर सब्वेदा से कितने प्रकार के मिट्टी के पात्र या मिट्टी के बर्दन प्राप्त हुए हैं यहां हमें दो प्रकार के मिट्टी के पात्र प्राप्त हुए हैं लोहा कालीन पूरा तात्विक इस्थल राजिस्थान में कौन-कौन से हैं तो अब देखिए जहां से हमें लोहे के अवसेस मिले हैं तो ये है बेराट सब्वेता, सामहर, बागोर और रेन सब्वेता बेराट राजिस्थान के किस जिले में इस्सित है? बेराट जो है वह है राजिस्थान के जैपुर जिले में इस्सित है तो यह बेराट से ही संबंदित है राजिस्थान के किस सब्वेता से एक कमरे से 36 चान्दी की मुद्राइं प्राप्त हूई है तो यह बेराट से ही प्राप्त हूई है पांडवों ने एक वर्ष का अग्यातवास कहां बिताया था तो इस बैराट में ही विराट नगर के नाम से जो जाना जाता है यहां पर पांडवों ने एक वर्ष का अग्यातवास बिताया था महाभारत के अनुसार राजिस्थान में मोरे काल का मुख्य केंद्र क्या रहा था तो देखिए जो बेराट सब्वेता है वह हर यूग में ही यहां से अवसेश जो है वो मिलते हैं पाशान काल से लेकर मोरे काल तक यहां अवशेश मिलते हैं, तो यहां मोरे काल में मुख्य केंद्र रहा है बैराट, किस स्थान से अशो के भाबरु से लालिक और बौध मट के अवसेश प्राप्त हुए हैं, तो अशो के भाबरु से लालिक और बौध मट के अवसेश जो है वो मिलते हैं बैराठ से नेक्स्ट देखिए चतिस चांदी की मुद्राएं जो बैराठ से प्राप्त हुई उनमें से कितनी भारतिय युनानी शाषकों की हैं तो 36 चांदी की मुद्राएं हमें मिली थी बैराट इस्थल से, तो इसमें 28 जो मुद्राएं हैं वह भार्तिय युनानी शाषिकों की हैं, 36 चांदी की मुद्राओं में से कितनी मुद्राएं जो हैं वो पंच मार्क हैं तो यहां पर 8 मुद्राएं जो थी वह पंच मार्क थी नेक्स्ट देखिए कहां की खुदाई से स्वास्तिक और त्री रत्न चक्र के चिन जो है वो अलंकृत घड़े दीपक नास्ता पक्षी पत्थर की संदूक लोहे की कील और हस्त निर्मित वस्तिर प्राप्त हुआ है तो यह बैराट सब्वेता से हमें प्राप्त हुआ है यहा मिला है तो यहां पर हमने पूरा चैप्टर जो है वो अच्छे से कवर कर लिया है हर कोशन जो है वो हमने यहां पर देख लिये हैं आप लोगों का काम है कि बार-बार इन कोशन को पढ़ना और वीडियो जो है वो स्टार्टिंग से एंड तक देखना है ताकि हर चैप्टर के जो question answer है वो आप लोगों को समझ में आ सकें मिलते हैं next video के साथ thank you